तेरह जुलाई के शिरोनाम में आपका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि देह भान को देही अभिमानी स्थिति में परिवर्तन करने वाले बेहद के वैरागी भवा। देह भान और देही अभिमानी स्थिति, इनको हम समझेंगे। चलते चलते यदि वैराग्य खंडित होता है तो उसको, उसका मुख्य कारण है देह भान। वैराग्य, चीज़ों से वैराग्य आना। काम काज करते, घर बार संभालते, बच्चे संभालते, हर चीज़ करते हुए, नौकरी संभालते, बिजनेस संभालते, वैराग्य में रहना, मतलब कि बहुत इच्छाएँ ना रखना। दो रोटी मिल रही है, बहुत खुश, संतुष्ट। चलते चलते यदि वैराग्य खंडित होता है तो उसका मुख्य कारण है देह भान, कि अपने, आप अपने देह के बारे में सोचना शुरू करें, ये कैसे होगा, ये कैसे प्राप्ति होगी, मेरे बच्चों का क्या होगा, मेरे हस्बैंड का क्या होगा, मेरी वाइफ का क्या होगा। क्योंकि देह भान में फिर देह के संबंध भी आ जाते हैं, इनका क्या होगा। हम चिंता में जब पढ़ते हैं तो हम सोचते हैं और करें, और करें, और करें, तो वैराग्य से हम दूर हो जाते हैं। और जब तक वैराग्य नहीं आएगा तब तक परमात्मा से जुड़ना मुश्किल होगा। जब तक देह भान का वैराग्य नहीं है <clears throat> तब तक कोई भी बात का वैराग्य सदाकाल नहीं रह सकता। थोड़े समय के लिए रहेगा वैराग्य, मन नहीं कर रहा, अब नहीं करने का, इच्छा नहीं है, बस बहुत हो गया। फिर कुछ दिन के बाद में फिर वही सेम उसी पटरी पे आ जाएंगे। संबंध से वैराग्य ये कोई बड़ी बात नहीं है, वह तो दुनिया में भी कईयों को वैराग्य आ जाता है, लेकिन यहाँ देह भान के जो भिन्न भिन्न रूप हैं, तो संबंध से वैराग्य, लोग रिश्ते नातों से थोड़े दूर हो जाते हैं। वो बहुतों को करना आता है, परमात्मा कहते हैं, बहुत लोग बाहर के लोग भी करते हैं, वो सिर्फ brahmakumaris के नहीं। ये कोई बड़ी बात नहीं है, वह तो दुनिया में भी कईयों को वैराग्य आ जाता है, लेकिन यहाँ देह भान के जो भिन्न भिन्न रूप हैं उन्हें जानकर देह भान को देही अभिमानी स्थिति में परिवर्तन कर देना, यह विधि है बेहद के वैरागी बनने की। तो परमात्मा सिखाते हैं हमें कि आप घर बाहर में रहते हुए भी, आप सबके साथ में संबंध निभाते हुए भी वैरागी बनो, देही अभिमानी बनो। देहभान में आए तो क्यों, क्या, ये तो मेरा है, ये तो मेरा धन, मेरी प्रॉपर्टी, मेरा ये सब कुछ है। उसमें जब हम फंसे तो परमात्मा कहते हैं फिर देहभान आया, फिर वहीं पे क्रोध, वहीं पे वहीं पे हमारी ईर्ष्या, घृणा, नफरत, ये सारे नेगेटिव क्वालिटीज आते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि उन्हें जानकर, उन्हें जानो कि वो कैसे आपके अंदर कमजोरी लेके आने की कोशिश कर रहे हैं। देह भान, मैं परमप्रीत हूँ, मेरा ये क्वालिफिकेशंस हैं, मैं इतना कमाता हूँ, या मेरे पास में ये धन दौलत है, मेरी इतनी प्रॉपर्टी है, मेरा ये चेहरा है, मैं ऐसा दिखता हूँ, मेरे ये ये साथी संबंधी हैं, इनके बिना नहीं रह सकता, इस चीज़ के बिना नहीं रह सकता, ये मेरे को प्राप्ति ज़रूरी है, ये हो जाता तो अच्छा रहता। ये सब कुछ देहभान है। जब परमात्मा मिल गया तो देहभान ख़त्म हो जाना चाहिए, और देहभान ख़त्म जब होगा तब परमात्मा से मिल पाएंगे अच्छी से। और omshanti.